हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों इस video में आपको बताएंगे रीजनिंग के 15 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में, इसीलिए आप लोग video के अंत तक जरूर बने रहिएगा। इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोग के सामने दिया है, दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। देखो हमारे पास एम एन एक दर्पण रखा हुआ है, इसके पीछे यहाँ पर देख रहे हैं जैसे एक बॉक्स के अंदर में टी सी एस लिखा है, इनका प्रतिबिंब इन चारों ऑप्शन में से कौन सा बनेगा। और भी प्रश्न है, लुप्त संख्या ज्ञात करें। हमारे पास तीन आकृति दी गई है, इस तीसरी आकृति में जो बीच में क्वेश्चन मार्क है ना, इनके स्थान पे क्या आएगा यही हम लोगों को बताना है मेरे दोस्त, ठीक है। और आपको एक चीज़ बता दूं, ये पार्ट नंबर हम लोगों का अस्सी है दोस्तों, जिसने पार्ट नंबर उनासी तक नहीं देखे हैं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे सारा video ही अपलोड, जितना भी अपलोड हमने video किए हैं ना, सारा का प्लेलिस्ट बनाए हुए हैं, जाकर वहाँ से ज़रूर उसको देखिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न का है, ठीक है। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर प्रश्न से। आपका पहला प्रश्न आप लोगों के सामने आ चुका है। प्रश्न है, श्रृंखला को पूरा कीजिए। हमारे पास एक सीरीज दी हुई है, जैसे 55 से 104 बना है, 104 से 140 बना है, 140 से 165 बना है। उसके बाद जो क्वेश्चन मार्क है ना, इनके स्थान पे कौन सा ऑप्शन सही होगा हम लोगों को बताना है। आप लोग video को रोक लीजिए और अपने से ट्राई कीजिए और ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितना प्रश्न सही कर पाए हैं। चलिए हम बताते हैं मेरे दोस्त, ध्यान से देखेंगे। यहाँ सबसे पहले क्या है, पचपन है, है ना, क्या है, पचपन है। उसके बाद में क्या है, एक सौ चार है। उसके बाद में क्या है, एक सौ चालीस है। उसके बाद में क्या है, एक सौ पैंसठ है। और इसके बाद क्वेश्चन मार्क है, तो ये क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा हम लोगों को यही बताना है। तो मेरे दोस्त यहाँ देखेंगे कि पचपन से एक सौ चार बना है, कितना प्लस हुआ है, यहाँ पर चौदह में से पाँच जाएगा नौ, यहाँ नौ में से इनकी प्लस का उनचास हुआ है। समझ रहे हैं, समझ रहे हैं कि नहीं मेरे प्यारे साथियों। यहाँ प्लस का उनचास किया गया, पचपन में प्लस उनचास करने से एक सौ चार बना है। नेक्स्ट यहाँ देखेंगे, अब यहाँ देखेंगे एक सौ चार से एक सौ चालीस बना है, यहाँ प्लस का कितना किया गया है मेरे प्यारे साथियों, छत्तीस किया गया है। एक सौ चालीस से देखेंगे एक सौ पैंसठ कैसे बना है, यहाँ पर प्लस का पच्चीस हुआ है। अब बताइए एक सौ पैंसठ से क्वेश्चन मार्क निकालने के लिए कितना प्लस करना होगा मेरे प्यारे भाई। यहाँ आपके सामने दिख रहा होगा जो उनचास है ये सात का स्क्वायर है, बहुत बढ़िया। जो छत्तीस है ये छः का स्क्वायर है, बहुत बढ़िया। यहाँ पच्चीस जो है ये पाँच का स्क्वायर है, समझ रहे हैं, पच्चीस किन का स्क्वायर है मेरे साथियों, पाँच का स्क्वायर है, समझ रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो ये बताइए यहाँ पर क्या है, सात का स्क्वायर, उसके बाद छः का स्क्वायर, उसके बाद पाँच का स्क्वायर, तो अगली बार चार का स्क्वायर, और चार का स्क्वायर कितना, सोलह जुट जाएगा। समझ रहे हैं? पहली बार सात का स्क्वायर उनचास जोड़ा गया है, दूसरी बार सात में से एक घटेगा छः बचेगा, छः का स्क्वायर को जोड़ा गया है। अगली बार यहाँ पर पाँच का स्क्वायर को जोड़ा गया है, तो अगली बार चार का स्क्वायर जुटेगा, क्योंकि जोड़ी जाने वाली जो नंबर है एक एक घटाकर स्क्वायर को जोड़ा जा रहा है। तो यहाँ एक सौ पैंसठ में सोलह को जोड़ेंगे तो पाँच और छः ग्यारह के एक हासिल कितना, एक, छः आ एक सात, आ एक हासिल कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और यहाँ पर एक ऑलरेडी दिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ इक्यासी, और एक सौ इक्यासी ऑप्शन सी में दिया है, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन सारे प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीका से समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पौधा का जो संबंध बगीचा के साथ में है वही रिलेशन प्राणी का क्वेश्चन मार्क के साथ में है। मेरे प्यारे साथियों देख रहे हैं आपके सामने हाल ही में Railway एनटीपीसी ऑनलाइन परीक्षा 14 मार्च 2021 के सेकेंड शिफ्ट में इस क्वेश्चन को पूछा गया। कितना आसान और बढ़िया क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों। हम आपको बता दूं, अभी तक आपने अगर video को लाइक नहीं किए तो video को लाइक करेंगे, आज चैनल पर नए हैं तो अपने दोस्तों के पास video को शेयर करके सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए इसका लॉजिक क्या है देखेंगे। देखो मेरे प्यारे साथियों, बगीचा में पौधे का देख रेख होता है, बगीचा में पौधे का देख रेख किया जाता है, यानी कि उसके जो भी माने उसका पालन पोषण है कोई करता है। उसी प्रकार प्राणी का क्वेश्चन मार्क के में देख रेख किया जाता है। प्राणी का किस में देख रेख किया जाता है, तो चिड़ियाघर में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि चिड़ियाघर में प्राणी का देख रेख किया जाता है, यानी किसी भी जीव जंतु को। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इन सारे प्रश्न को भी समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जिस प्रकार तीन का रिलेशन ग्यारह के साथ में है वही रिलेशन सात का क्वेश्चन मार्क के साथ में है। तो यहाँ देखेंगे हम लोग कि तीन से ग्यारह कैसे बना है, देखेंगे तीन से ग्यारह कैसे बना है, उसी प्रकार यहाँ सात से क्वेश्चन मार्क बन जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर तीन से ग्यारह बनाने के लिए क्या करना होगा, कुछ नहीं, बिल्कुल सा आसान सा क्वेश्चन है। क्या यहाँ पर लॉजिक है, यहाँ पर क्या लॉजिक है मेरे प्यारे साथियों, देखो यहाँ पर लॉजिक क्या है, ध्यान से देखेंगे। ये तीन का कर दिया गया है स्क्वायर, बहुत बढ़िया। आप प्लस दो कर देंगे, तीन का स्क्वायर नौ, आप दो जोड़ देंगे तो ग्यारह बन जाएगा, हाँ बिल्कुल बन जाएगा। उसी प्रकार सात से क्वेश्चन मार्क बना देंगे, क्या करेंगे, सात का कर देंगे स्क्वायर, आप प्लस इसमें दो कर देंगे, बस आंसर आ जाएगा। सात का स्क्वायर कितना होता है, उनचास होता है, इसमें दो को जोड़ देंगे कितना बन जाएगा, इक्यावन बन जाएगा। तो ये क्वेश्चन मार्क की स्थान पे कितना आ जाएगा, इक्यावन। और ये बताइए इक्यावन को कौन सा ऑप्शन में रखा गया है, ऑप्शन नंबर डी में रखा गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन क्वेश्चन को बहुत बढ़िया तरीका से समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन है असंगत ज्ञात कीजिए। मेरे प्यारे साथी यहाँ पर न्यूटन है, डार्विन है, आइंस्टीन है और अमर्त्य सेन है, इनमें से कौन सा अलग होगा? और आरआरसी कोलकाता Group D परीक्षा 2013 में पूछा गया है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, देखो न्यूटन और डार्विन और आइंस्टीन ये तीनों क्या है, ये तीनों जो है मेरे बीच दोस्त ये क्या है, वैज्ञानिक थे। ये तीनों जानते हैं क्या थे, वैज्ञानिक थे। जबकि यहाँ पर जो अमर्त्य लिखा है ना, अमर्त्य सेन जो थे एक, यह एक अर्थशास्त्री लेखक थे, यानी अर्थशास्त्री थे। हाँ, ये तीनों क्या थे, ये वैज्ञानिक थे, यह अर्थशास्त्री थे, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सबसे अलग हो जाएगा। तो ऑप्शन डी बाकियों से अलग है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है अगला काफी इंपॉर्टेंट और मजेदार क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर देख रहे हैं, ये भी Railway में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एबीसी का रिलेशन डी ई एफ के साथ में है, वही रिलेशन एक्स वाई जेड का क्वेश्चन मार्क के साथ में होगा। तो यहाँ पर जूम करके लिखते हैं ए बी उसके बाद सी, इनका जो रिलेशन दिया है मेरे प्यारे विद्यार्थी किनसे दिया है, यहाँ देखेंगे ए बी उसके बाद में सी, इनका जो रिलेशन है डी ई और एफ के साथ में है। उसी प्रकार एक्स और वाई और जेड का रिलेशन क्वेश्चन मार्क के साथ में हो जाएगा। बहुत बढ़िया। यहाँ पर क्या लॉजिक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ए से डी कैसे बना है, देखो अंग्रेजी वर्णमाला में ए का जो स्थान होता है एक होता है, डी का स्थान चार होता है, तो एक से चार बना है, प्लस का तीन किया गया, बहुत बढ़िया। अब देखो बी से ई कैसे बना है, बी का स्थान होता है दो, ई का स्थान होता है पाँच, यहाँ भी प्लस का तीन हुआ है। अब बताइए सी से एफ कैसे बना है, सिमिलरली सी का स्थान तीन, एफ का छः, तीन से छः बना, यहाँ भी प्लस तीन हुआ। सिमिलरली इन सारे में भी प्लस का तीन हम लोग कर देंगे। अब देखो मेरे प्यारे विद्यार्थी यहाँ पर देखो ध्यान से कि यहाँ पर x में भी प्लस तीन हो जाएगा, y में भी प्लस का तीन हो जाएगा और z में भी प्लस तीन हो जाएगा। X में प्लस तीन कित होगा, x का स्थान चौबीस, चौबीस में तीन जुटेगा कितना हो जाएगा सत्ताईस, और सत्ताईसवें स्थान पर लेटर कौन सा होता है मेरे दोस्त, छब्बीस के बाद फिर से जो सत्ताईसवां लेटर होता है वो छब्बीस से एक ज़्यादा है, तो एकवें स्थान पर कौन सा लेटर होता है, ए होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा मेरे प्यारे साथियों, ए आ जाएगा। अब देखो y का स्थान 25 में तीन जोड़ेंगे 28, 28 का मतलब 26 से दो ज़्यादा, तो दूसरे स्थान पर बी होता है, बहुत बढ़िया। जेड का स्थान 26 में तीन जोड़ेंगे उनतीस होगा, उनतीस जो है 26 से तीन ज़्यादा, तीसरे स्थान पर लेटर सी। तो इस क्वेश्चन का right answer A B C हो जाएगा। और ए बी सी को कौन सा ऑप्शन में रखा गया है भाई? ऑप्शन ए में रखा गया है। ठीक है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस क्वेश्चन को बहुत बढ़िया तरीका से समझ रहे होंगे। अच्छा, एक बात बताते हैं मेरे दोस्त, देख रहे हैं ना, सारा क्वेश्चन Railway का है। अगर आप भाई Railway का तैयारी कर रहे हैं ना तो बिल्कुल रोज क्लास में आइए और तैयारी को मजबूत बनाइए। चलिए नेक्स्ट है बहुत इंपॉर्टेंट और मज़ेदार क्वेश्चन। चलिए कह रहा है लुप्त संख्या ज्ञात करें और काफ़ी आसान क्वेश्चन। आकृति पहला में जीरो छः और चार दो का यूज करके यहाँ पर दस बनाया गया है। आकृति दो में छः दो आ छः दो दस आठ का यूज करके चौबीस बनाया गया है। उसी प्रकार चार चौदह और दस का यूज करके क्वेश्चन मार्क बनेगा। क्या लॉजिक है? आकृति नंबर एक में देखेंगे, पहली आकृति में इस सबको जोड़ कर देखो कितना हो रहा है। आकृति नंबर एक में क्या है? जीरो प्लस छः प्लस चार प्लस दो, इन सबको जोड़ो, यानी इन चारों को जोड़ो कितना हो पा रहा है। इन सबको जोड़ेंगे हम, इन सबको जोड़ कर देखेंगे कितना होगा भाई, कितना होगा। जीरो में छः जोड़ेंगे छः, छः चार दस, दस और दो कितना होगा बारह। अच्छा ये बताइए बारह से दस हम लोग कैसे बना सकते हैं? अगर इसमें से माइनस दो घटा दे तो बिल्कुल दस बन सकता है। यहाँ पर बिल्कुल दस ऑलरेडी दिया हुआ है, बस यही लॉजिक है, यही लॉजिक है। आकृति नंबर दो में सिमिलरली इसी प्रकार करेंगे, इनको सबको जोड़ देंगे तो इसमें क्या है, जोड़ कर देखते हैं, छः प्लस दो प्लस दस प्लस आठ, इन सबको जोड़ो कितना हो रहा है, जोड़ कर देखो, छः दो आठ, आठ दस अठारह, अठारह में आठ को जोड़ेंगे कितना बनेगा, छब्बीस बनेगा। छब्बीस में से दो अपने मन से घटाएंगे क्योंकि नीचे पहली आकृति में भी घटाए हैं, तो 26 में से प्यारे साथियों जैसे ही दो को घटाएंगे बिल्कुल 24 बन जाएगा और यहाँ पर ऑलरेडी 24 ही तो दिया है। सिमिलरली ऊपर वाले में सेम लॉजिक को लगा देंगे। अब देखेंगे यहाँ पर क्या, इन सबको आपस में हम ऐड करेंगे, ठीक है, तो ऐड करो कितना है, ऐड करके देखो चार है, बहुत बढ़िया। उसके बाद में चौदह है, चार के बाद चौदह प्लस बारह और प्लस कितना है दस है। इन सबको जोड़ कर देखो कितना हो पा रहा है, जोड़ो चार में चौदह को जोड़ेंगे अठारह होगा, अठारह में बारह को जोड़ेंगे तीस होगा, तीस में दस जुटेगा कितना बचेगा चालीस। लेकिन अपने मन से दो घटाना है क्योंकि सब में घटा रहे हैं तो कितना हो जाएगा अड़तीस हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अड़तीस होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि दोस्तों आप इन सारे प्रश्न को बहुत बढ़िया तरीका से समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन सात है, देखो दिए गए शब्द को एक सार्थक क्रम में व्यवस्थित करें। दिए गए शब्द को एक सार्थक क्रम में व्यवस्थित करें। मेरे प्यारे विद्यार्थियों यहाँ पर देखेंगे, पहला ऑप्शन राष्ट्र, दूसरा गांव, तीसरा शहर, चौथा जिला, पांचवा राज्य। इसमें सबसे पहले कौन आ गया है हम लोगों को सजा देना, बस बात कुछ नहीं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों हम सभी को जानते हैं सबसे पहले आता है गांव, सबसे पहले गांव आता है। उसके बाद में क्या आता है, गांव के बाद क्या आता है, गांव के बाद में क्या आता है, गांव के बाद में आता है मेरे भाई शहर। बहुत बढ़िया, शहर। शहर के बाद में क्या आता है, शहर के बाद में आता है जिला आता है, बहुत बढ़िया। और जिला के बाद में क्या आता है, जिला के बाद में आता है राज्य, ठीक है। जिला के बाद में क्या आता है, राज आता है। और राज के बाद में क्या आता है, तब जाकर राष्ट्र आता है। समझ रहे हैं? तो इसका जो नंबरिंग है वही नंबरिंग कर दो। गांव सबसे पहले गांव आता है तो ये दूसरा वाला सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद कौन होगा, दूसरा के बाद में आएगा शहर, यानी कि तीसरा नंबर वाला आ जाएगा। और इसके बाद कौन आएगा, जिला, यानी चौथा नंबर आ जाएगा। उसके बाद आ जाएगा राज्य, पांचवा नंबर आ जाएगा। और उसके बाद आएगा राष्ट्र, तब जाकर राष्ट्र बनेगा पहला। ये कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई, ये कौन सा ऑप्शन में दिया है, तो option number, option number A में दिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन सारे क्वेश्चन को समझ रहे होंगे। किसी भी क्वेश्चन में और किसी भी भाई को कोई दिक्कत हो तो अपने भैया से कमेंट करके जरूर पूछिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, किसी, यदि किसी कूट में ए बी सी को बी डी एफ लिखा जाता है तो डी ई एफ को क्या लिखा जाएगा। और आपके सामने R R C Kolkata group D 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, काफ़ी आसान। यहाँ देखेंगे क्या है, ए बी और सी, इनका जो यूज किया गया है बनाने के लिए डी और ई है, उसके बाद में क्या है, एफ है, है ना। यहाँ पर हम लोगों से, ओ माय गॉड, ये नहीं ना, ए बी सी को उसने क्या बनाया है, ए बी सी को उसने बनाया क्या है उसको देखो, बी, उसके बाद डी और तब जाके एफ। और हम लोगों से पूछा है डी ई एफ, इनका कोड क्या होगा। तो कुछ नहीं करना, यहाँ पर लॉजिक को ढूंढना। ए से बी बना क्या लॉजिक, ए का स्थान अंग्रेजी वर्णमाला में एक होता है, बी का दो होता है, एक से दो बना प्लस वन। अब देखो बी से डी बना, बी का स्थान दो, डी का स्थान चार, दो से चार बना प्लस का दो, बहुत बढ़िया। सी से एफ बना, अंग्रेजी वर्णमाला में सी का स्थान होता है तीन, एफ का होता है छः, तीन से छः बना प्लस का तीन किया गया है। सिमिलरली यहाँ पर सेम लॉजिक लग जाएगा।
सेम लॉजिक, क्या लॉजिक लगेगा मेरे प्यारे साथियों? इसमें लॉजिक लगेगा पहले प्लस वन, फिर प्लस टू, फिर प्लस तीन, बात खत्म। डी में एक जुटेगा, डी का स्थान चार में एक जुटेगा पाँच, पांचवा लेटर ई होता है, ई का स्थान पाँच, पाँच में दो जोड़ेंगे सात, सातवें स्थान पर लेटर जी होता है, एफ का स्थान छः, छः में तीन जुटेगा नौ, नौवा स्थान पर लेटर आई होता है। इस क्वेश्चन का जो आंसर हुआ मेरे दोस्त, ई, जी और आई, इसको कौन सा ऑप्शन में रखा गया है? ऑप्शन नंबर बी में रखा गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सही। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस क्वेश्चन को समझ चुके होंगे। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट, बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बस आप लोग समझने का प्रयास कीजिए। गाय है, बतख है और पक्षी है, ये तीनों के बीच में सही बेनारे कौन सा बनेगा हम लोगों को बताना है। मेरे प्यारे साथियों देखेंगे जितना भी बतख होते हैं सारे बतख क्या है, पक्षी के भीतर आते हैं, सारे बतख पक्षी के भीतर आते हैं। आ गाय या बतख में कोनो रिलेशन नहीं, आ बतख और पक्षी में भी कोई रिलेशन नहीं। तो इसका जो आरेख बनेगा, ये बतख का सर्किल जो होगा ना, ये पक्षी के भीतर में आ जाएगा। ठीक है, आ एगो गाय वाला अलग बन जाएगा, इसको लिख भी देते हैं। चलो, ये जो आरेख बना है ये क्या है, गाय है। अच्छा, ये क्या है, ये है पक्षी, समझ रहे हैं, ये है पक्षी। ये जो भीतर है ये क्या है हो, ये है बतख। यानी जितना भी बतख है ये सारे क्या है, सारे बतख पक्षी के भीतर आ जाएंगे और सारे सारे बतख पक्षी के भीतर आ जाएंगे और जो गाय होगा इनसे अलग होगा। और ऐसा आरेख कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई, ऑप्शन नंबर ए में दिया है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं आप इस क्वेश्चन को भी समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन है, यदि आर एफ की माँ है, जी के का पिता है, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है और R R railway NTPC online परीक्षा 14 मार्च 2021 में पूछा गया है इस क्वेश्चन को। मेरे प्यारे साथियों ध्यान से देखेंगे, पुरुष जेंडर के लिए हम लोग त्रिभुज यूज करेंगे। ब्लड रिलेशन का फैमिली ट्री से हम लोग सॉल्व करते हैं। पुरुष जहां भी होगा उसको हम लोग त्रिभुज में बंद करेंगे, जहां भी महिला होगा उसको हम लोग सर्किल में बंद करेंगे। ठीक है, अच्छा एक होगा मेल एक होगा फीमेल, ये दोनों अगर शादीशुदा होगा तो उन दोनों के बीच में प्लस सिंबल यूज करेंगे। अब हम इस क्वेश्चन को चुटकी बजाते ही सॉल्व कराते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों ध्यान से देखेंगे, क्वेश्चन है आर एफ की माँ है, देखो जो आर है एफ की माँ है तो एफ से ऊपर जाएगी, अब माँ है इसका मतलब महिला है, इसीलिए इसको सर्किल में बंद करेंगे। आगे क्वेश्चन कहता है जी के का पिता है तो अलग से बना लेते हैं क्योंकि इसमें लिंक नहीं कर रहा है। जी जो है वो के का पिता है तो के से ऊपर आएगा, अब पिता है इसीलिए इसको हम सर्किल त्रिभुज में बंद करेंगे क्योंकि मेल है। उसके बाद है एल एफ का भाई है और जी का पुत्र है। ध्यान दीजिएगा, एल एफ का भाई है और जी का पुत्र है। और वर्ड का जो यूज होता है वो फर्स्ट नाम के लिए होता है। एल और एफ में फर्स्ट नाम क्या है? फर्स्ट नाम है एल, समझ रहे हैं। तो देखो जो एल है वो एफ का भाई है, जो एल है वो एफ का भाई है तो एल के एफ के बगल में बनेगा। अब भाई है इसका मतलब इसको सर्किल में त्रिभुज में बंद करेंगे क्योंकि पुरुष है। अच्छा, एल एफ का भाई है और, और जी का पुत्र है। और का प्रयोग जो एल है वो एफ का भाई है लेकिन जी का पुत्र है तो जी से नीचे आएगा। और जी ऑलरेडी यहाँ पर त्रिभुज में बंद था, मेल है। अच्छा, यहाँ देखेंगे यहाँ जी का एक और के है, वो लड़का है कि लड़की है मालूम नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखो एल है, एल जो है वो जी का पुत्र है, बहुत बढ़िया। अच्छा, यहाँ जो एल है वो एफ का भाई है, इसका मतलब जो जी है वो एफ का हो जाएंगे पिताजी हो जाएंगे। और जो आर है वो ऑलरेडी एफ का माँ था, तो इसका मतलब मेरे प्यारे साथियों ये दोनों अपने आप में पति पत्नी हो जाएंगे, इसीलिए इन दोनों के बीच में प्लस सिंबल का हम लोग यूज कर सकते हैं। अब हम लोग से क्वेश्चन पूछा गया है तो आर का जी से क्या संबंध है, तो आर का जी से क्या संबंध है, आर जो है जी से क्या संबंध है इसका बताइए, तो पत्नी का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि आर जी की पत्नी है। अब मेरे दोस्त मैं आपको बताता हूं, अगर जिस भाई को एक क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा ना, वह हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट बना हुआ है ब्लड रिलेशन का, वहां पे जाइए, कैसे फैमिली ट्री बनाना होता है आप जाकर वहां से जरूर सीख सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है अमित 15 किलोमीटर पूरब की ओर जाकर बाएं घूमता है और 5 किलोमीटर की दूरी तय करता है, वह फिर से दोबारा बाएं घूमता है और 15 किलोमीटर की दूरी तय कर चलता है, तो अमित आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? सबसे पहले हम यहाँ पर डायरेक्शन बनाते हैं। देखो जब भी हम लोग पेपर पे डायरेक्शन बनाते हैं मेरे प्यारे साथियों तो ऐसे बनाते हैं, ऐसे ध्यान दीजिएगा, ऊपर में होता है उत्तर, नीचे में होता है दक्षिण, दाहिने बगल में होता है पूर्व, बाएं बगल में होता है पश्चिम, ठीक है।
अब हम चलाएंगे, एक व्यक्ति पंद्रह किलोमीटर पूरब की ओर जाकर, यानी पंद्रह किलोमीटर पूरब की ओर जाता है, पंद्रह किलोमीटर तो इस साइड में चला देंगे क्योंकि पूर्व इधर होता है। बहुत बढ़िया। उसके बाद बाएं घूमता है, बाएं इसका ऊपर होगा, बाएं घूमता है और पाँच किलोमीटर की दूरी चलता है। बहुत बढ़िया, बाएं मुड़ता है और पाँच किलोमीटर की दूरी चलता है। समझ रहे हैं? फिर से इसको समझाते हैं। एक व्यक्ति जो है पंद्रह किलोमीटर जाता है पूरब दिशा में, उसके बाद बाएं मुड़ता है, आप पाँच किलोमीटर जाता है, बाएं मुड़ेगा तो पाँच किलोमीटर जाएगा। बहुत बढ़िया। वह फिर से बाएं मुड़ता है और पंद्रह किलोमीटर की दूरी चलता है, फिर से बायां, तो इसका जो बायां होगा अब इस साइड में हो जाएगा, समझ रहे हैं? इसका बायां इस साइड में हो जाएगा और इस साइड में मुड़ेगा कितना जाएगा, पंद्रह किलोमीटर जाएगा। ठीक है। अंतिम अमित आरंभिक बिंदु से कितना दूरी पर है, ये बताइए मेरे प्यारे साथियों। जब अमित बाबू है यहाँ से चलना शुरू किए थे, यहाँ पर पहुंच गए हैं, तो ये दोनों के बीच में दूरी कितना है? जब देखो ये आयत बना, यहाँ से लेकर यहाँ तक दूरी पाँच है, तो यहाँ से भी यहाँ तक दूरी कितना होगा, पाँचे होगा, पाँचे होगा, पाँच किलोमीटर। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस क्वेश्चन को भी समझ चुके होंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग समझिए। निम्न में से कौन सा शब्द, ये जो शब्द लिखा है इस शब्द से नहीं बनाया जा सकता है? समझ रहे हैं, कौन सा शब्द मूल शब्द से नहीं बनाया जा सकता है? हमारे पास पांच ऑप्शन है, सारे ऑप्शन को ही चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर में क्या है, ई एन टी, ऊपर में देखेंगे ई है, बिल्कुल है, एन है, बिल्कुल है, टी है, बिल्कुल है, उसके बाद ई आर, एक और ई भी है, एक और आर है, इसका मतलब इसको तो हम बना सकते हैं। अच्छा, ऑप्शन बी को पी ई आर, ऊपर में पी है, ई है, आर है, उसके बाद एम है, है, उसके बाद एम है, बिल्कुल है। अच्छा अच्छा, यहाँ पर एम के बाद में आई लेटर इसमें यूज हुआ है, जबकि मेरे प्यारे साथियों ध्यान से देखिए, ये ऑप्शन नंबर बी में आई लेटर का यूज किया गया है, जबकि मूल शब्द में कहीं भी आई लेटर का यूज नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी नहीं बनाया जा सकता है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं आप इस क्वेश्चन को भी समझ चुके होंगे। अच्छा भाई, अभी तक आपने video को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, देखो एक वर्ष के डैश डैश महीने में तीस दिन होते हैं। बहुत बढ़िया, एक वर्ष के डैश डैश महीने में तीस दिन होते हैं। मेरे प्यारे साथियों, एक वर्ष में बारह माह होता है, दूध पीने वाला बच्चा भी जानता होगा, लेकिन ये नहीं जानता है कि कितना ऐसा महीना जिसमें तीस दिन होता है। तो आपको मैं दिमाग में बैठा देता हूँ। देखो यहाँ पर अप्रैल, Hindi में लिख देते हैं, इंग्लिश में अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, ये जो चार गो महीना होता है ये हमेशा मेरे प्यारे साथियों तीस दिन का होता है। बस फरवरी के छोड़ दो, बाकी सारा इकतीस दिन का। अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर तीसा जानो, बाकी सब इकतीसा जानो। लीप ईयर जब आता है फरवरी एक बढ़ जाता है। इस कथन को याद रखेंगे, इसको लिख लेंगे कहीं। हमने आपको क्या बताया, अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर तीस दिन का होता है, बाकी सारा महीना इकतीस दिन का होता है एक्सेप्ट फरवरी को छोड़कर। तो ये बताइए यहाँ पर क्या भरा जाएगा, एक वर्ष में चार, एक वर्ष में एक दो तीन चार, एक वर्ष में कितना महीना है, चार, एक दो तीन चार, चार महीने में तीस दिन होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आप कैलेंडर में चेक भी कर सकते हैं, अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर तीस दिन का होता है। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, आगे बढ़े, समझ में आ गया आपको, बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन है, यदि माइनस का माइनस और गुना तथा यदि चिन्ह माइनस और गुना तथा संख्याओं पाँच और चौदह को परस्पर बदल दिया जाए तो ये जो समीकरण का मान क्या होगा। काफी इंपॉर्टेंट है। देखो पाँच क्वेश्चन ने बोला है जहां भी माइनस है उसके जगह पे तुम्हें गुना लेना है और जहां भी गुना है उसके जगह पे तुम्हें माइनस लेना है। अच्छा, जहां भी पाँच है उसके जगह पे तुम्हें चौदह लेना है और जहां भी चौदह है उसके जगह पे तुम्हें पाँच लेना है। अब इन समीकरण को तो हम हल कर दो, पाँच है उसके जगह पे क्या लेंगे हम, चौदह लेंगे, उसके बाद प्लस कितना है, चार है तो चार लिखेंगे, उसके बाद भागा है दो, उसके बाद माइनस है तो माइनस के जगह पे गुना लेंगे, उसके बाद में आठ है तो यहाँ पर आठ आ जाएगा, उसके बाद गुना है तो गुना के जगह पे माइनस लेंगे, उसके बाद चौदह है तो चौदह के जगह पे पाँच लेंगे। ठीक है, अब हम इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इसको बोडमास के तरीका से सॉल्व करेंगे। बोडमास कहता है पहले भाग करेंगे, तो यहाँ चौदह ज्यों का त्यों ऐसे ही ठीक है, प्लस चार यहाँ भागा दो है, चार को दो से भागा करेंगे तो कितना होगा, दो होगा, उसके बाद गुना आठ और माइनस पाँच ऐसे ही ठीक है। अब देखो चौदह ऐसे ही ठीक है, प्लस उसके बाद गुना का कम होता है भाग के बाद, आठ दूनी सोलह माइनस पाँच। अब देखो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ प्लस वाले को जोड़ दो, चौदह में हम सोलह को जोड़ेंगे तीस बनेगा, अब माइनस पाँच घटेगा तो कितना बचेगा, पच्चीस बचेगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस। कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई, ऑप्शन नंबर सी में दिया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सही। ठीक है, बढ़िया है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आप लोग समझ चुके होंगे, काफी इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट और बढ़िया तरीका से इसको हम समझाएंगे, इसीलिए इसको हमने यहाँ पर थंबनेल के रूप में लगाया है। मेरे प्यारे साथियों क्वेश्चन है दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। देखो एक दर्पण लगा हुआ है, इसके बाएं साइड में एक बॉक्स के अंदर कुछ शब्द लिखे हुए हैं, इसका प्रतिबिंब क्या बनेगा। मेरे दोस्त देखो, जब हम लोग दर्पण में अपना चेहरा देखते हैं, यानी शीशा में जब हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, हमारा दायां हाथ बायां दिखते हैं, बायां हाथ दायां दिखते हैं, ये बात तो सबको जानता है, ऊपर नीचे सेम रहता है। यानी कहने का मतलब दर्पण में जो चीज यानी मूल देखो, जो चीज बायां है वो दर्पण में दायां दिखता है और जो चीज दायां है वो दर्पण में बायां दिखता है। तो दर्पण के इस साइड में जो एस लेटर है ये दाहिने बगल में है और जो टी लेटर है ये बाएं बगल में है। तो दर्पण में जब भी जाएगा तो एस आ जाएगा बाएं, टी चला जाएगा दाएं। ये बात समझ रहे हैं, समझ रहे हैं ना? तो बिल्कुल, तो कैसे बनेगा, एक बॉक्स के भीतर ऐसे बनेगा। सबसे पहले आ जाएगा एस ऐसे बनेगा, उसके बाद सी ऐसे बनेगा, टी ऐसे। ऐसा कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई? ऐसा देखो ऑप्शन नंबर ए गलत है क्योंकि टी उल्टा बना दिया है। अच्छा ऑप्शन नंबर मेरे प्यारे साथियों, ऑप्शन नंबर सी इसलिए गलत है क्योंकि पहले टी से स्टार्ट कर दिया है। ऑप्शन नंबर डी इसलिए गलत है क्योंकि टी को ऊपर बना दिया और टी पहले आ नहीं सकता। बचा क्या? ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया और ऑप्शन बी में हूबहू प्रतिबिंब को बनाया गया है। समझ रहे हैं? अच्छा एक और trick होता है कि दर्पण से जो चीज़ जितना नज़दीक होता है उसका प्रतिबिंब उतना ही नज़दीक बनता है। तो दर्पण से नज़दीक में एस है तो पहले दर्पण से नज़दीक में एस ना बनेगा, इसीलिए बी आंसर होगा। ठीक है, बढ़िया है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन सारे प्रश्न को बहुत अच्छे तरीका से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब video डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले video में। जय हिंद।